हरो दोस्तों कैसे हो आपका स्वागत तिर्पान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का यानि नौमिक अक्षा के लिए जो है समाजिक विज्ञान ये टॉपिक कई मानने में एक्जाम के भी उसे बहुत काफी इंपोटेंट रहेगा क्योंकि इसमें हम कुछी कोशन का विसकर्ष करेंगे जो कि हमारे चैप्टर के अंतरगत होगा ठीक है और ये आपक पुड़ा करने का समय है तो चली देखते हैं हमारा आज पहला कोशन क्या है। The next is the most important what was the global influence of Russian Revolution? What is the question? What was the global influence of Russian Revolution? The important question for the exam view, the first point here, in many countries Communist parties were forming like the communist party of Great Britain. the first point is important in many countries communist parties were formed like the communist party of great bethain and second point the volcovics is encouraged of colonial people to follow their experiment of taking power that is important the volcovics is encouraged the conicals is a people to follow their experiment of talking power and third point many non-russians from outside the ussr participate in the conference of the people of east and volcovics founded to the combinator and international union of pro is a volcovics is a socialist party and four point some receive education in a ussr as a communist the universities of the workers of their east okay the ussr there is important some receive education for the usr as a communist university of the worker of east and the fifth point the last point is here by the time of the outbreak of the second world war the ussr has given to the socialism a global face and as a world structure there is a global influence of russia revolution here is our question which is ruse kranti ki weshwik प्रभाप डाला तो वेश्वी प्रभाप क्या डाला तो इसी बात पर जो हम कॉम्मिनिस्ट पार्टी का गठन हुआ लेकिन ग्रेट बिटेन की कॉमिस्ट पार्टी की तरह ही हुआ क्योंकि देखिए जिसका प्रभाप अच्छा रहता है लोग उसी तरह के पार्टी का निर्मान करने में सक्षम होती आपको क्या लगता कि कॉंग्रेस पार्टी बनाई गई थी सायद आपको बात सही से इंफोर्मेशन नहीं है कि कंग्रेस पार्टी भारत में नहीं है हर एक देश में अमरीका में कंग्रेस थी तो कहते हर एक देश में Congress party यह कहते है उन्हीं से ही जो है 8885 में भारत में kongress party की उदय हुई हैं यहां के जो इन्यता सब लोग थे वीदेशों की बातें जानके समझ के फिर भारत में भी कॉए ऐस पर्पार्टी के स्थाफिना किया तो आप समझ सकते हों कॉए कॉंग्रेश पार्टी सिर्फ भारत में नहीं है हर एक डेश में यह दूसरा point कि हम बात करें तो इस विकों में उपनेवेशिक लोगों के सत्ता हत्याने के अपने प्रयोग कानुशन करने के लिए पुरसाहित किया यह बहुत इंपूरेंट बात आता है कि वैस्विलिकों ने उपनेवेशिक जो उपनेवेशिक लोग थे यानि दूसरे देस किया अगर सधान सब्दों में देखा जाए तो तक भारत एक देसा है और अनग्रेज बनाया अब बना लिया तो दो यहां सुरू कर दिया भारत से लेकिन उन्हों ने सिर्फ बेपार पर अपने अपना कदम नहीं रोका नहीं क्या किया सत्ता में भी अपना हाँ जमाने लग गया सत्ता का मतलब होता है राजनीतिक में चले गए यहां पर वो मकसद किस मकसद से आयते हैं कि भारास से हम क्या करेंगे बेपार करेंगे लेकिन उनका धीरे धीरे जो है इंट्रेस्ट राजनीतिक में चला गया और राजनीतिक में उन लोग के सत्ता हत्याने कि अपने प्रियोग का अनुसरन किया कि इस देश का जो है सत्ता अपने हाथों में ले ले और इसके लिए उन्होंने काफी परसाहित किया लोगों को समझ गया ना कोशन का क्या अर्थ था दूसरी बात बताता है कि USSR देखिए USSR आपको शायद पता होग कि जब हमारा सीत काल यूद चली थी यानि जो कॉल्ड वार्ड चली थी इसमें दो देश था एक तो अमेरिका था और एक USSR था अब सुचेगा USSR में था क्या USSR में रूस फ्रांग जर्मनी सारे देश थे सारे देश बन मिलके एक USSR का जो है गठन किया गया था समझ गये बात कि मैं क्या कहना चाता हूँ यहाँ USSR का मतलब भी समझ में आ गया होगा कि USSR जो है इसको हिंदी में हम सौविस संग कहती है और सौविस संग एक राष्ट नहीं था इसमें कई देश मिलके एक बनाया गया था इसमें रूस फ्रांज जर्मनी सारे देश थी ठीक है तो USSR के बाहर क गया रुष्यों के पुर्व समिलेंड में भाग लिया था जो की काफी मैतपून है कहते हैं जब दुसरा विश्व यूद खतम हुआ था तो देश पुरा विश्व जो था कॉल्डवार के चपेट में आ गया था कॉल्डवार का मतलब होता है कि बिना सस्त्र अस्त्र से हार गया तो मेरी जो है लोग खिली उडाएंगे इसलिए क्या करते हैं बातों का लड़ाई करते हैं इसी तरह जो था अमेरिका और यूससर में जो कॉल्डवार चली थी वह बातों का यूद था मीडिया का यूद था अपने आपको पावर्फुल कहने का बात थी तो समझ कोशिश किया है कुछ यूएससर्ण के कमिनूस्ट उनिवर्सिटी आफ द वर्करस और इस्ट में सिक्श्षा प्राप्त करने के लिए बनाया यह विश्व का प्रभाब है कि देखिए जो करांती हुई इस अभी देशों पर कितना प्रभाब यहां पर दिखने को मिल रहा ह कहते हैं द्रिते विश्यूद के फैलने के समय तक यूससार के समाजबात को एक वैश्विक चेहरा और विश्वकद दिया गया था यानि सेकेंड वॉल बार में जो था यूससार बहुत काफी पावर्फुल हो गया था ठीक है तभी तो अमेरिका से वह दो-चार हाथ करने के लिए तयार हो गया था तभी जब कॉल्ड बार चली तो अमेरिका और सोवित यूनिट की यानि यूससार के बीच जो है मानसिक यूद चली थी तो यह जो था क्यों हुआ इसका थार रूसिक रांती का वैश्विक सुनियेगा तो मेरा विश्वास है कि आप कुछ याद नहीं होगा ठीक है और एक बार आप समझ लिए गया सोच लीजेगा तो बहुत असान रहेगा एक बार मैं फिर से पता दू कि इसका वैश्विक प्रभाग क्या पड़ा अपने सब्दों में देखिए रूसिक रांती प्रभाग क्या था कहते कई कमिस पार्टी का इसमें उदय हो गया यानि देखा रहें तो कोई देश में कमजोर देश किसी को चुनावती देता है तो कोई दूसरा बंदा उसमें फैदा उठा लेता है आपने बिल्ली और बंदर की स्टोरी देखा ही होगा कि दो विक्ति ज फैदा उठा लेता है तो यहीं दूसरा पॉइंट है कि आपस में दो विक्तिक लरा देते थे और वो जो है खुद फैदा उठाके चले जाते थी इसे भारत में भी हुआ जो है कई रूश्यों के उन्होंने एक संग बना लिया इसका प्रभाब यह परा कि जो 120 संग थे उन चोथी बास तक दिति विश्वत के फैलने के समय जो है उसार समाजबात के वैश्वी चेहरा और भी कदब उचा हो गया यानि देखा जाए तो सोवित संग का उदय होने का सबसे बरा कारण यही था कि रूस की क्रांती थी जिसके वसे जो है उससार को काफी पावर मिल गई और यह जो है विश्व में दूसरा पावर के रूप में आ गई पहला पावर क्यों था अमेरिका दूसरा पावर क्यों ठाहिंबरा को बना यानि बुलना मत जितना हो सक इस वीडियो को अपने दोस्तों तक सेयर करना है क्योंकि कहते हैं अपना भलाई के साथ दूसरे के भलाई भी देखना एक अच्छे इंसान का दाइत्व है ठीक है तो आप अगर अच्छे इंसान हो अच्छे विक्ति हो जरूर जो है यूटूब किसे क कॉपी के लिंक को कॉपी कीजिए और अपने बच्छों को भी लाभांत्रित कीजिए ठीक है अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो सब्सक्राइब कर लिजिए तब ही आपको अगले वीडियो का नोटिफिक्शन प्राप्त हो सकेगे